दोस्तों, वर्ष 2021 में ISRO, NASA या किसी भी देश की अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा जो भी सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं, जो भी अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किए गए हैं, उन सबको हम ट्रिक से याद करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और भाई ये आपको चुटकियों में याद हो जाएंगे। और देखिए 2021 के साथ साथ 2020 और 2019 में भी जो जो मिशन लॉन्च किए गए, जो जो सैटेलाइट लॉन्च की गई, वो किस व्हीकल से लॉन्च किए गए, उनकी क्या खास बात थी, इन सबको भी हम ट्रिक से याद करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई। तो सबसे पहले बात करते हैं डार्ट मिशन नवंबर 2021 में NASA के द्वारा लॉन्च किया गया। किस व्हीकल से लॉन्च किया गया? स्पेस एक्स फाल्कन 9 रॉकेट से इसे लॉन्च किया गया। अक्सर एग्जाम में ये व्हीकल पूछ लिए जाते हैं, कोई भी मिशन या कोई भी सैटेलाइट लॉन्च की जाती है तो उसका व्हीकल आपको जरूर याद होना चाहिए। अब ये डार्ट मिशन क्या है, तो देखिए NASA के द्वारा अंतरिक्ष यान को जानबूझकर दुर्घटनाग्रस्त किया जाएगा जिससे क्षुद्र ग्रह का मार्ग बदला जा सके। ट्रिक से याद करेंगे किस व्हीकल से लॉन्च किया गया। डार्ट का तो हो गया डांटना, डार्ट डांटना, और यहां पर है स्पेस एक्स फाल्कन 9। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? फाल्कन 9 से। फाल्कन का हो गया बाल्कन। ए भाई बाल्कन को डांटना नो नो नो, बाल्कन को कभी भी नहीं डांटना चाहिए। डार्ट का हो गया डांटना और फाल्कन का हो गया बाल्कन। कोई आपसे कहे कि बाल्कन को डांटना चाहिए तो आप यही कहेंगे ना नो नो नो। तो ये लॉन्च किया गया फाल्कन 9 रॉकेट से। नेक्स्ट अमेजानिया 1 सैटेलाइट फरवरी 2021 में लॉन्च किया गया। किस व्हीकल से? PSLV C fifty one से लॉन्च किया गया। अमेजानिया 1 ब्राजील का सैटेलाइट है जिसे ISRO के द्वारा फरवरी 2021 में अंतरिक्ष में स्थापित किया गया। अब अमेजानिया का हो गया अमेज़न के जंगल, बहुत गहरे गहरे अमेज़न के जंगल है और इसको किस व्हीकल से लॉन्च किया गया? PSLV C fifty one से। सी का हो गया कैट और 51 में आ गया 5 और 1। भाई अमेज़न के जंगलों की एक खासियत बताऊं, वहां पर एक कैट पाई जाती है, सी कैट पाई जाती है जिसके 5 पैर होते हैं। अमेज़न के जंगलों में एक कैट पाई जाती है सी, उसके 5 पैर होते हैं और एक आंख होती है। 5 1 51 अपना कवर हो गया। सी फिफ्टी वन एक कैट पाई जाती है जिसके 5 पैर है और एक आंख है। कहां पाई जाती है? अमेजोनिया के जंगल में, अमेज़न के जंगल में पाई जाती है। देखिए दोस्तों, हर रोज नई नई करंट अफेयर आती है, या तो आप इनको रट लीजिए, रटने से याद हो गया तो सबसे बेस्ट, अगर रटने से याद नहीं होता तो एक बार ट्रिक को माइंड में फिट बैठा लीजिए, आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट है लूसी मिशन अक्टूबर 2021 में किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? एटलस वी रॉकेट से लॉन्च किया गया और ये NASA का मिशन है। NASA के द्वारा बृहस्पति ग्रह के अध्ययन के लिए लूसी मिशन 2021 को लॉन्च किया गया। व्हीकल इंपॉर्टेंट है।
अब लूसी का हो गया मौसी, लूसी मौसी भी एटलस साइकिल चलाती है, एटलस वी रॉकेट है ना। और यहां बात हो रही है लूसी, लूसी का हो गया मौसी, हमारी मौसी वी एटलस साइकिल चलाती है। भाई कुछ याद नहीं रखना, सिर्फ इतना याद रखना है हमारी मौसी वी एटलस साइकिल चलाती है, बस। तो Lucy mission Atlas V rocket से लॉन्च किया गया। उसके बाद है सैटेलाइट EOS 3 अगस्त 2021 में लॉन्च किया गया, किस व्हीकल से? GSLV F10 से लॉन्च किया गया। देखिए ISRO के द्वारा अगस्त 2021 में भारत का पहला पृथ्वी अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया गया था, जो किसी कारणवश से सफल नहीं हो पाया, असफल हो गया। यहाँ पर कौन सा सैटेलाइट है? EOS, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, भू अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट। और वर्जन कौन सा है? 3। 1 भी लॉन्च हो चुका है, 2 भी लॉन्च हो चुका है, बात कर रहे हैं 3 की। तो ट्रिक से कैसे याद रखेंगे? GSLV F10 fail, F का हो गया फेल हुआ, 10 यानी कि 10वीं कक्षा में मात्र 3 नंबर से। EOS, A O से, ई ए ओ का ओ और एस का हो गया से, ए ओ से, जो 3 नंबर से 10वीं कक्षा में फेल हुआ, फेल हुआ 10th में कितने नंबर से? 3 नंबर से। EOS ए ओ से। नेक्स्ट एनविजन मिशन जून 2021 में लॉन्च किया गया एरियन 6 रॉकेट से। रॉकेट कौन सा था? एरियन 6, ट्रिक से याद करेंगे। किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये मिशन यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा NASA के सहयोग से शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए लॉन्च किया गया। रॉकेट कौन सा है? एरियन 6। एरियन का हो गया एलियन और 6 का हो गया 6। एलियन अच्छे हैं, एरियन 6 एलियन अच्छे हैं यानी कि 6, बशर्ते कि हम उन्हें नाइट विजन, एनविजन का हो गया नाइट विजन कैमरे से देखेंगे ना तो एलियन अच्छे हैं, अच्छे दिखते हैं भाई, लेकिन आपको उन्हें नाइट विजन कैमरे से देखना होगा। एनविजन नाइट विजन कैमरे से देखिए, एरियन एलियन 6 अच्छे हैं। नेक्स्ट यूटेलसैट क्वांटम अगस्त 2021 में लॉन्च किया गया, किस व्हीकल से? एरियन 5 रॉकेट से लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा फ्रेंच गुआना से रॉकेट एरियन 5 से लॉन्च किया गया। अब यूटेलसैट का हो गया you late sit, you are late sit. क्या हुआ? आप लेट हो गए, सिट। अभी अभी एलियन थे 5 मिनट पहले, एरियन 5 है ना, एलियन थे 5 मिनट पहले, लेकिन आपकी बदकिस्मती you late sit, you late set, आप लेट हो गए। अगर आप 5 मिनट पहले आते तो एलियन को देख लेते, एलियन 5 मिनट पहले ही थे यहां पर आप लेट हो गए, सिट। तो याद रखना भाई, यूटेलसैट क्वांटम एरियन 5 के द्वारा लॉन्च किया गया। मिशन मंगलयान जो कि 5 नवंबर 2013 को ISRO के द्वारा लॉन्च किया गया था, किस व्हीकल से? PSLV C twenty five से। मिशन मंगलयान की, मंगल मंगल से याद आते हैं भाई मंगलवार। और भाई मैं तो यही कहूंगा, अगर आपका कोई भी काम नहीं बन रहा, आपके काम बिगड़ते जा रहे हैं, तो मंगलवार को आप 25 रुपए का प्रसाद बांट दीजिए। पीएसएलवी कॉमन है सब में, सी ट्वेंटी फाइव यानी कि 25। मंगलवार को आप 11 का नहीं 25 रुपए का प्रसाद बांट दीजिए, आपके बिगड़े काम बन जाएंगे। मंगलयान मंगलवार को 25 रुपए का प्रसाद बांट दो, बस, और कुछ याद नहीं रखना। और पीएसएलवी की फुल फॉर्म होगी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके बाद है चंद्रयान वन, 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया। कौन से व्हीकल से? पीएसएलवी सी इलेवन से। अब देखिए सी इलेवन, सी का हो गया चंद्र, चंद्रयान, और इलेवन में भी वन वन आ गए, और बात हो रही है चंद्रयान वन की, तो बिल्कुल इजी हो गया ना भाई। Chandrayaan one C one, Chandrayaan one one C eleven. देखिए दोस्तों, इन सभी टॉपिक पर हम डिटेल वीडियो बना चुके हैं, तो हम डिटेल में नहीं जाएंगे, हम सिर्फ व्हीकल को ट्रिक से याद कर रहे हैं। डिटेल वीडियो देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट है चंद्रयान टू, बाईस जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया, और ये सब जानते हैं भाई, G S L V M K three से लॉन्च किया गया, जिसे ISRO का बाहुबली रॉकेट भी कहा जाता है। ये ISRO का अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट है। क्या नाम है? G S L V M K three. इसी से चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया 22 जुलाई 2019 को। और भाई चंद्रयान थ्री लॉन्च किया जाएगा या तो 2021 के एंड में या 2022 में। कौन से व्हीकल से? G S L V M K three से। ये भी बाहुबली रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा, याद रखना, G S L V M K three से। उसके बाद मिशन गगनयान लॉन्च किया जाएगा 2022 में G S L V M K three से। देखिए ISRO के पास अभी तक जो भी शक्तिशाली रॉकेट है ना, वो यही है G S L V M K three. तो अपने आने वाले जितने भी मिशन है ISRO के, वो सब इसी से लॉन्च होंगे, G S L V M K three से। तो ये याद करना आपके लिए बिल्कुल ईजी हो जाएगा। बस मिशन मंगलयान यानी कि मंगलवार को आप 25 रुपए का प्रसाद बांट दीजिए, यानी कि P S L V C twenty five से लॉन्च हुआ, और Chandrayaan one P S L V C eleven से लॉन्च किया गया। उसके बाद चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री और मिशन गगनयान ये सब लॉन्च होंगे G S L V M K three से। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, आर्यभट्ट उपग्रह 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया। कौन से व्हीकल से? इंटरकॉस्मोस रॉकेट से लॉन्च किया गया, और ये रॉकेट है सोवियत संघ का। और भाई 101% यहां से आपके आने वाले एग्जाम में जरूर क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसे हम फुल डिटेल से कवर करेंगे, एक एक पॉइंट जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आर्यभट्ट उपग्रह भारत का पहला उपग्रह था, और देखिए आर्यभट्ट उपग्रह को 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया और 17 साल बाद 11 फरवरी उन्नीस को, 1992 को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेट है भाई, ये पृथ्वी पर वापस लौटा। आर्यभट्ट उपग्रह को सोवियत संघ के इंटरकॉस्मोस रॉकेट से लॉन्च किया गया था, जो कि हम आपको बताएं। C M S one satellite दिसंबर 2020 में लॉन्च किया गया। ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट था, इसे व्हीकल से लॉन्च किया गया P S L V C fifty से। अब C M S, C M, C M S का हो गया साहब, सी एम साहब कोई भी डिसीजन लेने से पहले एक बार नहीं पांच बार सोचते हैं। सीएम साहब कोई भी डिसीजन लेने से पहले एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पूरे पांच बार सोचते हैं, यानी कि P S L V C five zero zero. उसके बाद है ई एम आई सेट अप्रैल 2019 में लॉन्च किया गया, कौन से व्हीकल से? P S L V C forty five से। ये एक डिफेंस सैटेलाइट। अब ई एम आई सेट की बात हो रही है, E M I, E M I भाई मैं मुश्किल से मंथली चार पांच हजार रुपए तक की भर सकता हूं। नेक्स्ट कमाल सेट वी टू दो हजार उन्नीस में लॉन्च किया गया P S L V C forty four से। ये सबसे छोटा सैटेलाइट था। अब कलाम से याद आते भाई ए पी जे अब्दुल कलाम, और यहां पर व्हीकल है P S L V C four four. A P J Abdul Kalam को ना चारों दिशाओं में, चारों कोनों में, चार चार हो गया ना, और कलाम है एपीजे अब्दुल कलाम, इतने जबरदस्त साइंटिस्ट थे भाई, उसको इंडिया के अंदर चारों कोनों में ही नहीं पूरे वर्ल्ड के चारों कोनों में चार चार उन्हें जाना जाता है। उसके बाद है माइक्रोसेट आर 2019 में लॉन्च किया गया P S L V C forty four से। अब बात हो रही है माइक्रोसेट। अब भाई माइक्रोसेट से हो गया माइक्रोमैक्स के सेट, माइक्रोमैक्स के मोबाइल फोन चारों तरफ चारों दिशाओं में चारों कोनों में बुरी तरह से पिट गए भाई। जब से चाइनीज फोन आए ना, उन्होंने इतने कम पैसों में इतनी फैसिलिटी दे दी फोन के अंदर कि माइक्रोमैक्स के फोन ना चारों दिशाओं में चारों कोनों में पिट गए। उसके बाद है कार्टोसेट थ्री 2019 में लॉन्च किया गया P S L V C forty seven से, सैंतालीस से। अब कार्टोसेट से हो गया कार्टो, कार्टून, कार्टोस, कार्टून की वॉइस आ रही है भाई। और जो कार्टून टाइप होते हैं ना, उसे कोई भी अपने साथ, यानी कि साथ फोर सेवन है ना भाई, कार्टून लोगों को कोई भी अपने साथ रखना पसंद नहीं करता। कार्टोसेट थ्री 2019 में P S L V C forty seven से, सेवन यानी कि सात। उसके बाद है ई ओ एस जीरो वन यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 2020 में लॉन्च किया गया P S L V C four nine से, फोर्टी नाइन से। अब बात हो रही है अर्थ ऑब्जर्वेशन की कि भाई हम अर्थ की खुदाई कर रहे हैं, खुदाई कर रहे हैं, लेकिन उसको ऑब्जर्व नहीं कर रहे, उसका ऑब्जर्वेशन नहीं कर रहे, उसका निरीक्षण नहीं कर रहे। हम चारों तरफ से खुदाई किए जा रहे हैं लेकिन अर्थ का ऑब्जर्वेशन नहीं कर रहे। नो नो नो, चारों तरफ खुदाई कर रहे हैं। चार नौ फोर नाइन सी फोर्टी नाइन से लॉन्च किया गया ई ओ।